हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ ग्रीन चटनी की रेसिपी शेयर करूँगी रेस्टोरेंट स्टाइल, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे पकौड़े के साथ सर्व करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक गट्ठर यहाँ पर मैंने धनिया की पत्ती लिया है, इसे अच्छे से वॉश करके साफ़ कर लिया, और एक गट्ठर यहाँ पर पुदीने का लिया है, इसे भी साफ़ कर लिया और पत्तियों को तोड़ लिया है। चार से पाँच पीस हरी मिर्च लिया, तीखा टेस्ट के अकॉर्डिंग। चार से पाँच जवा लहसुन का है, एक छोटा टुकड़ा अदरक का है। हाफ लेमन जूस ऐड करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे। नींबू और सॉल्ट को अलग करके बाकी इन सारी चीज़ों को मिक्सर जार में ऐड करेंगे और इसे बारीक ग्राइंड कर लेंगे। नमक को ऐड करेंगे और साथ में यहाँ पर हाफ कप दही लिया है, इसे भी मिक्सर जार के अंदर ऐड करेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है और इसके अंदर एक बड़ी चम्मच यहाँ पर चाट मसाला ऐड करूँगी। चाट मसाला ऐड करने के बाद इसके अंदर हाफ लेमन जूस ऐड करेंगे और आप चाहें तो एक पिंच इसके अंदर शुगर भी ऐड करेंगे, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन मैं यहाँ पर शुगर नहीं ऐड कर रही हूँ, रेस्टोरेंट में किया जाता है। और इसे मिक्स करेंगे। इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अपने रायते को मैं चिकन फ्राई के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे पकौड़े के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत सिंपल और इजी है इसे बनाना। तो यहाँ पर मैं चिकन फ्राई को रायते के साथ सर्व कर रही हूँ, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ज़बरदस्त सी चटनी की रेसिपी है। तो अगर मेरी ये सिंपल सी रेसिपी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।